मा की बाते सरीयू बाला देवी से वारतालाप मंगलवार 6 अप्रेल 1918 अज जाकर देखा तो मा उत्तर की ओर के बरामदे में बैठी जब कर रही है थोड़ी देर बाद 5-6 महिलाए मा से मिलने आई उनके ठाकुर प्रणाम करके बैठते ही मा ने अपना जब समापत करके उन लोगों से पूछा कि वे कहां से आ रही है नलीनी ने उनका परिचय दिया सुना कि उसमें से एक जन चिकित्सा के हेतु आई है पेट में ट्यूमर है डॉक्टर ने कहा है कि शल्य चिकित्सा करनी होगी यही सुनकर उन्हें बड़ा भै लगा है न जाने क्यों मा ने इन में से किसी को पाओ में हाथ लगा कर प्रणाम नहीं करने दिया उनके बारंबार प्रार्थना करने पर भी उन्होंने राजी न होते हुए कहा उस चौखट से धूल ले लो अंत में उन लोगों ने बीमार महिला को दिखा कर कहा आप आशिरवात दीजिए कि वहां ठीक हो जाए और पुनह आपके दर्शन पा सके मा आश्वासन देते हुए बूली ठाकुर को अच्छी तरह प्रणाम करो वे ही सब है बाद में वे थोड़ी अधीरता के साथ बोली तो फिर तुम लोग अब चलो रात हो गई है उन लोगों के ठाकुर को प्रणाम करके चली जाने पर मा ने कहा गंगाजल छिड़क कर कमरे में ज़ाडू लगा डाल अब ठाकुर का भोग उठेगा आदेश का पालन हो जाने पर मा उठकर नीचे आई और बिस्तर पर लेटने के बाद मेरे हाथ में पंखा दे कर बोली हवा कर तो बेटी शरीर जल गया प्रणाम करती हो तेरे कलकत्ते को कोई कहता है मुझे यहाँ दुख है कोई कहता है मुझे वहाँ दुख है अब और सहन नहीं होता कोई तो नजाने क्या क्या करके आते हैं तो किसी के पच्चीस बाल बच्चे हैं उन में से दस मर गए इसलिए रो रहे हैं मनुष्य नहीं सब पशू है पशू सैयम आदी का नाम तक नहीं इसलिए ठाकोर कहा करते थे अरे एक सेर दूद में चार सेर पानी है फूकते फूकते मेरी आखे जल गई मेरे त्यागी भक्तों तुम लोग कहा हो आओ तुमसे बाते करके प्राण बचे ठीक ही कहते थे जोर से हवा करो बेटी आज चार बजे से ही लोग आ रही है मुझसे उनका दुख देखा नहीं जाता अहाँ आज बलराम की पत्नी भी आई थी बाबुराम के लिए कितना रोई है बूली यह क्या मेरा जो सो भाई है ठीक ही तो है बेटी देवता भाई था थोड़ी देर बाद उन्होंने तेल की मालिश कर देने को कहा मालिश करते करते मैंने कहा मा भक्तों के खाने के लिए मैं दाल पका कर ले आई हूँ मा बोली अच्छा किया है राखाल ने भी कुछ भेजा है इसके पूर्वर आधु के पती ने कुछ विशेश खाने की इच्छा व्यक्त की थी किसी के वही प्रसंग उठाने पर माने कहा इस समय कैसे हो सकता है मेरा बाबुराम चला गया है सबका मन दुखी है यहाँ ठाकुर का घर है इसलिए कामकाज सब चल रहा है नहीं तो रोने पीटने की आवाज से पूरा मकान भर जाता क्या कोई उठ पाता लेकिन खाने की इच्छा प्रकट की है तो देना ही होगा सो ये लोग यदि पका कर लाए तो हो सकता है इतना कहकर मेरी ओर देखते ही मैंने कहा जमाई यदि हम लोगों के हाथ का खाए तो अवश्य ला सकूंगी माने कहा खाएगा क्यों नहीं गुप खाएगा पकाने के बाद ब्राह्मन रसुयों के हाथ भेज देना लड़के में से किसी किसी को अर उची हुई है जगदंबा का प्रसाध होने से वे लोग भी थोड़ा-थोड़ा खाएंगे सोमवार 12 अगस्त 1918 मैं शोख हरण की बड़ी इच्छा है कि कुछ खाना बना कर आपको खिलाया जाए सो मैं यदि पका कर लाओं तो क्या आप खाएंगी मां क्यों नहीं खाऊंगी बेटी तुम मेरी बेटिया जो हो परन्तु ज्यादा मत करना बस थोड़ा बहुत करने से हो जाएगा स्वास्ते ठीक नहीं है न और इस रास्ते लाना होगा मैं अच्छा ऐसा ही करूंगी इतना कहकर ही मैंने उस दिन विदा ली अगले दिन कुछ खाना बना कर ले जाते ही मा ने कहा यहाँ देखो जी कितना कश्ट करके यहाँ सब ले आई हो नलीनी दीदी ने कहा तुम मांगती हो तभी तो ले आती है मा बोली इससे नहीं मांगूंगी मेरी बेटी है और यहां क्या कम सवभाग्य की बात है क्या कहती हो बेटी मैं ठीक ही तो है मां जो कृपा करके लाने को कहती है उसी से हम लोग धन्य हो जाती है आज काफी रात हो जाने के बाद ही गई थी भोग के बाद प्रसाद लेकर घर लोटते समय मैंने कहा कल शायद आना नहीं हो सकेगा मा एक घर में विवाह का निमंतरन है मा अच्छा तो कल ना आने से समझूंगी की विवाह में गई हो उस दिन का घी ठीक नहीं था तली हुई चीजे उतनी अच्छी नहीं हुई उस दिन मा के ऐसा कहने के कारण एक दिन में अच्छे घी के कई तरह की चीजें पीठा, दाल, सबजी आदी बना कर ले गई थी खाकर मा ने बड़ा आनंद व्यक्त किया मा की भतीजी नलिनी दीदी में थोड़े छूत का भाव था उन्होंने भी उस दिन वहाँ सब खाकर कहा था मुझे तो किसी का पकाया अच्छा नहीं लगता परन्तु इसके हाथ का खाने में तो घ्रणा नहीं होती मा ने कहा, क्यों होगी, यहां मेरी बेटी जो है बाद में उन्होंने मुझसे कहा देख, उस दिन तुम जो अर्वी के पत्ते की चटनी लाई थी वहाँ इन लोगों ने मुझे नहीं दी